नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study capital पे। मेरा नाम है शैलेश यादव और मैं हूं आपका एग्रीकल्चर मेंटोर। आशा करते हैं आप अच्छे होंगे। और जैसा कि आपको पता है कि CUET UG का फॉर्म आ चुका है और इसकी भर फॉर्म फिल करने की लास्ट डेट आपकी 26 मार्च तक है। ठीक है, I hope मुझे लग रहा है कि बहुत लोगों ने फिल भी कर लिया होगा। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं CUET UG के अंतर्गत आपका जो BSc Ag ICAR का कोर्स है उसके उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में हम लोग आज बात करने वाले हैं कि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहने वाली है। ठीक है, एग्जाम पैटर्न क्या होता है इसका, आपको कौन कौन सी बुक्स पढ़नी चाहिए, कोर्स आपको कहीं लेना है नहीं लेना है, कितना उसका फ़ायदा होता है, क्या चीज़ें हैं, सब कुछ हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और अग, आप अगर हमारे चैनल पर नए होंगे तो CUET से रिलेटेड हर एक अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि सही और ऑथेंटिक न्यूज़ हम लोग आपको पहुंचाते हैं। और हम अगर आपने एक बार सब्सक्राइब कर लिया तो आपके एडमिशन तक हम लोग आपके साथ बने रहते हैं, चाहे वो आपका कोई भी अपडेट हो, काउंसलिंग हो, हर एक चीज़ हम आपको सही टाइम पे और सही तरीके से गाइड करते हैं। तो बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा सब्सक्राइब करने के बाद। तो जैसा कि बहुत लोग अभी ट्वेल्थ पास किए होंगे, चाहे हिंदी मीडियम से होंगे, इंग्लिश मीडियम से होंगे, ठीक है, तो आपके मन में डाउट होता है कि हम स्ट्रीम क्या चूज़ करें ग्रेजुएशन के लिए। खासतौर से साइंस स्टूडेंट की बात करेंगे यहाँ पे, क्योंकि कॉमर्स वाले, ये आप पहले जान लीजिए, अगर कोई ऐसा होगा कॉमर्स वाला वो देख रहा होगा तो आप ये जान लीजिए कि आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। कॉमर्स वाले हो गए या आर्ट्स वाले हो गए, केवल जो साइंस स्ट्रीम के हैं, साइंस स्ट्रीम में भी कौन से, आपके मैथ्स ग्रुप, बायो ग्रुप और आपका एग्रीकल्चर ग्रुप, ये तीन जो आपके स्ट्रीम वाले हैं वही आपके BSc Ag के लिए एलिजिबल होते हैं। तो उसके अलावा अगर आप देख रहे होंगे तो मे भी हो सकता है ये आपके लिए फ़ायदेमंद ना हो, लेकिन अगर आप एग्रीकल्चर चूज़ करना चाह रहे हैं और आप साइंस स्ट्रीम से हैं, बायो से हैं, आप मैथ से हैं या फिर आप एग्रीकल्चर से हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपसे कोई भी अपडेट और कोई भी जानकारी आपसे छूट ना पाए। ठीक है, तो आपका BSc Ag हुआ या ICAR हुआ, अब आपके जो एग्जाम होंगे एक ही एग्जाम होगा CUET UG का, जिसकी जिससे कि आपको BSc Ag में भी एडमिशन मिलेगा और ICAR के जो पहले एग्जाम होते थे वो अब इसी के थ्रू होगा। मतलब पिछले साल से ये हो रहा है, आपको पता होगा, अगर नहीं पता हो तो जान लीजिए कि अभी अब ICAR के लिए आपको अलग से फॉर्म भरने की जरूरत नहीं है। उसका भी एडमिशन आपके जो CUET रैंकिंग आएगी उसके बेसिस पे ICAR के अंदर एडमिशन होगा। तो ICAR के लिए मैं आपको अलग से एक वीडियो बना के बताऊंगा कि उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, क्या पैटर्न है उसका, आ, कह सकते हैं कि चीज़ें क्या हैं, किस तरह से सब प्रोसेस होता है, तो उसके मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा ICAR के लिए अलग से। फिलहाल इसमें भी बात करेंगे हम लोग। तो पहले ये जान लीजिए कि एलिजिबिलिटी क्या है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एलिजिबिलिटी की कि कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है, कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल है BSc Ag Course के लिए। तो देखिए, सबसे पहले आप यहाँ पे देख रहे होंगे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, हु कैन अप्लाई, कौन आवेदन कर सकता है एग्रीकल्चर के लिए, कौन-कौन आवेदन कर सकता है, कौन नहीं कर सकता है। तो या मैथ से हैं आप, बायो से हैं, या फिर एग्रीकल्चर से रहे हैं। टेन प्लस टू, अगर आपका जो टेन प्लस टू रहा है, टेन प्लस टू यानी कि ट्वेल्थ में अगर आपका जो सब्जेक्ट रहा है वो मैथ्स रहा है, आपके कोई भी सब्जेक्ट में मैथ्स रहा है, बायो से पढ़े हैं आप, मैथ्स बायो दोनों से पढ़े हैं, या फिर केवल एग्रीकल्चर पढ़े हैं, तो ये तीन स्ट्रीम वाले आप एग्रीकल्चर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपके कॉमर्स वाले, आर्ट्स वाले आपके एलिजिबल नहीं है। ठीक, पहली बात। परसेंटेज वगैरह अगर होता है कि कितना परसेंट आना चाहिए, तो मिनिमम मान के चलिए जो कि बीएचयू हुआ या कोई भी यूनिवर्सिटी हुआ, पचास या साठ, सबका अलग अलग है, वो डिपेंड करता है कि कौन सी यूनिवर्सिटी कितना वो आपका मांग रहा है। मैं आपको बताऊंगा जब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का एक डिटेल वीडियो यूनिवर्सिटी लिस्ट का, ठीक है, कि कौन कौन यूनिवर्सिटीज में आपके बीएससी एग्रीकल्चर के कोर्सेज अवेलेबल हैं और उस यूनिवर्सिटी के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए। तो पहले तो ये जनरल है कि आपको ये स्ट्रीम अगर आपका है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। दूसरा, ठीक है, ये हो गया, कौन नहीं अप्लाई कर सकता ये भी आपको पता चल गया। ठीक है, चलिए, आपका ये मतलब नहीं है कि मान लीजिए मैथ्स होने का मतलब पीसीएम वाले, ऐसा मैं लिख दे रहा हूँ, ऐसे भी समझ सकते हैं, या तो आप फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ आपने पढ़ा हुआ है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पढ़ा हुआ है, ठीक है, या फिर बहुत से होते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ और बायो दोनों लोग पढ़ते हैं ये वाले, या फिर केवल एग्रीकल्चर वाले, ये लोग आपने अगर ट्वेल्थ में एग्रीकल्चर पढ़ा है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। ठीक है, तो अच्छे से जान लीजिए कि अगर आपका जो भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन रहा है, अगर ये सारे सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपके ट्वेल्थ में थे तो आप आराम से इसके लिए एलिजिबल हैं, एग्रीकल्चर आपके लिए आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट, दूसरा है कि एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है, क्योंकि आ, पुराने लोग हो सकता है जो एक बार दिए हों या बहुत लोगों को पता होगा कि एग्जाम पैटर्न क्या रहने वाला है। तो एग्जाम पैटर्न में आपके टोटल क्वेश्चन आते हैं फिफ्टी, फिफ्टी क्वेश्चन होते हैं, जिसमें कि आपको करना होता है फोर्टी। ये फाइव फाइव का मतलब क्या है, ये आप इसमें रहने दीजिए या फिर अलग लिख दीजिए, जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए, ये फिफ्टी क्वेश्चन में फाइव प्लस फाइव इंक्लूडेड होते हैं और, और होता है चालीस, चालीस ऐसे, और पाँच प्लस पाँच क्या होते हैं आपके पैराग्राफ आते हैं। ठीक है, पाँच पाँच नंबर के दो पैराग्राफ रहेंगे तो दस क्वेश्चन उसमें होते हैं। ठीक है, तो ये दस क्वेश्चन जो होते हैं ये दो पैरा वाले होते हैं, एक पैरा दो पैरा, ठीक है, पाँच पाँच क्वेश्चन के, और ऐसे आपका जो टोटल क्वेश्चन होगा फोर्टी। तो आपको तो ये हो गया कि टोटल क्वेश्चन फिफ्टी आने हैं, जिसमें से आपको अटेम्प्ट कितना करना है फोर्टी। फिफ्टी क्वेश्चन में से फोर्टी क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना है।
ठीक है, यानी कि आपको 10 क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने हैं। और उसमें ये नहीं है कि आपको कौन से क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं करने हैं, जो भी आपको लगता है कि मुझे 50 में से ये 40 आ रहे हैं, चाहे आप पैराग्राफ वाले छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, केवल आपको उसमें से 10 क्वेश्चन नहीं अटेम्प्ट करना है। और काउंट आपका कितना होगा, 40 क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने हैं, 40 काउंट होगा। ठीक है, तो ध्यान रखना है 50 में से 40 अटेम्प्ट करना है आपको। एक क्वेश्चन का जो मार्क्स रहा है आपका 5 मार्क्स का होता है और माइनस मार्किंग 1 होती है। ठीक, इस सब्जेक्ट के लिए आपको टाइम कितना दिया जाएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जरूरी हो जाता है कि क्वेश्चन करने से ज़्यादा कि आप कम, मतलब सही टाइम में आप पूरा क्वेश्चन कर पा रहे हैं कि नहीं। तो इसके लिए आपको जो टाइम मिलेगा वो मिलेगा 45 मिनट्स का। ठीक है, 45 मिनट्स का आपको टाइम मिलेगा, 40 क्वेश्चंस के लिए 45 मिनट्स का टाइम। लेकिन अगर, अगर आप जनरल टेस्ट दे रहे हैं, ठीक है, जनरल टेस्ट के लिए आपको 60 क्वेश्चन, 60 मिनट का टाइम मिलेगा। मैथ्स वालों के लिए भी, ठीक है, ये सबका टाइम अलग है, लेकिन जो आपके डोमेन सब्जेक्ट हैं मोस्टली जैसे एग्रीकल्चर की हम बात करें यहाँ पे, तो एग्रीकल्चर में आपको 45 मिनट का टाइम मिलेगा। अगर जनरल टेस्ट चूज कर रहे हैं तो जनरल टेस्ट में आपको 60 मिनट का टाइम मिलेगा। ठीक, तो ये तो रहा आपका एग्जाम पैटर्न। इसके अलावा देखिए बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में क्या है कि अलग-अलग सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन मांग रहा है। जैसे कि कहीं आपको लैंग्वेज मांगेगा, लैंग्वेज का आपको एग्जाम देना पड़ेगा एक अलग से, चाहे वो हिंदी चूज कीजिए, इंग्लिश चूज कीजिए, या आपको आ, इसके अलावा जीटी जनरल टेस्ट, ठीक है, जनरल टेस्ट भी आपको देना पड़ेगा। तो बहुत सारी जो एग्रीकल्चर की यूनिवर्सिटीज़ हैं वहाँ पे आपको लैंग्वेज और जनरल टेस्ट के बेसिस पे भी एडमिशन होता है, यानी कि डोमेन के साथ वो आपका लैंग्वेज और जनरल टेस्ट भी वो मांगेगा। तो इसलिए आप जब भी फॉर्म फिल करेंगे आप ध्यान रखना है आपको कि लैंग्वेज भी उस वहाँ पे एक डालें, जो भी आपको इंग्लिश हिंदी जिस लैंग्वेज में कंफर्टेबल हो आप वहाँ पे चूज़ करेंगे, उसका एक पेपर आपको देना है और साथ में जनरल टेस्ट, ये आपके डोमेन के साथ होना चाहिए। ठीक है, आप एग्रीकल्चर फॉर्म फिल कर रहे हैं तो उसमें आपको ये लैंग्वेज वाले एक पेपर और एक जनरल टेस्ट का पेपर आपको वहाँ पे साथ में ऐड करना है। ठीक है, तो ये तो हो गया आपका एग्जाम पैटर्न और सब्जेक्ट क्या क्या चूज करना है ये मैंने बता दिया। मतलब जो भी आप डोमेन चूज कर रहे हैं, अगर आप पीसीएम से देना चाह रहे हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ से दे रहे हैं, तो वहाँ पे उसके साथ आप एक लैंग्वेज का पेपर और एक आप जनरल टेस्ट का पेपर चूज करेंगे, या तो पीसीबी चूज कर लीजिए, जो भी आप जिस तरह का आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। ओके, ठीक, अब बात करते हैं सिलेबस की। देखिए इस वीडियो में हम बस सिलेबस का जो मेन आपका यूनिट है उसके बारे में बात कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत डिटेल में आपको सिलेबस में आपको बताऊंगा एक अलग वीडियो में, क्योंकि ये थोड़ा बड़ा बड़ा सिलेबस है, जिसमें कि आप देखेंगे जो सिलेबस है आपके चार यूनिट पढ़ने हैं। जैसे कि आपको पता है कि बाकी सब कोर्सेज में जो कि आपके डोमेन्स हैं, जैसे कि आपका मैथ्स हुआ, फिजिक्स हुआ, उसमें यह है कि केवल ट्वेल्थ का सिलेबस पढ़ना है। लेकिन एग्रीकल्चर में ऐसा कुछ होता नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कि ट्वेल्थ का सिलेबस क्या है, इलेवेंथ का सिलेबस क्या है, यहाँ पे बाकायदे एक सिलेबस दिया गया है, उसको आपको फॉलो करना है। उसमें आपको पढ़ना क्या है, एग्रोमेट्रोलॉजी, जिसमें कि हम लोग मौसम से रिलेटेड चीज़ें पढ़ते हैं, जैसे रेनफॉल हो गया, क्लाइमेट हो गया, इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। फिर आपका जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग, मतलब कि जो भी आपके वैरायटीज रिलीज होती हैं, जैसे कि जेनेटिक्स हुआ, जैसे आप लोग जानते होंगे, टेंथ में पढ़े होंगे, मेंडल्स के लॉ वगैरह हैं, ठीक है। प्लांट ब्रीडिंग है कि कौन कौन से ब्रीडिंग मेथड, जैसे मास सिलेक्शन मेथड, आपका प्योर लाइन मेथड, ये सारे मेथड जो होते हैं हम लोग यूज करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो उनको पढ़ना है। बायोकेमिस्ट्री जो आप केमिस्ट्री में पढ़ते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स, शुगर वगैरह के बारे में, ठीक है। एंड माइक्रोबायोलॉजी, जो माइक्रोब्स जैसे फंगस हो गया, बैक्टीरिया हो गया, इनके बारे में पढ़ना होता है, ठीक है। तो एक यूनिट में आपको ये पढ़ना है। दूसरा है आपका लाइव स्टॉक प्रोडक्शन, जिसमें कि लाइव स्टॉक का मतलब इसमें हम लोग जितने भी आपके जीवित जानवर हैं जो हम पालने के लिए यूज करते हैं डेयरी फार्म में, चाहे आपका वो गोट हो, काऊ हो, बुफेलो हो, इसके अलावा आपका पोल्ट्री हो गया, जैसे मुर्गी हो गया, पालन हो गया, ठीक है। ये सारे चीज़ों के बारे में उनको पढ़ना है। उनसे रिलेटेड क्या क्या चीज़ें पढ़ना है, ब्रीड्स के बारे में पढ़ना होता है कि कितने नस्ल हैं, ठीक है। उसके अलावा क्या पढ़ना है, उसके अलावा आपको पढ़ना है कि उनका केयर मैनेजमेंट कैसे करेंगे, और केयर मैनेजमेंट के अलावा उनके अंदर क्या क्या बीमारियां होती हैं, ये सारी चीज़ें हमको इसमें पढ़नी। बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, आपको पढ़ने में मज़ा आएगा। थर्ड यूनिट है आपका क्रॉप प्रोडक्शन। क्रॉप प्रोडक्शन में आपका बेसिकली जो अभी आपके क्रॉप्स हैं, जैसे कि जितने भी आप क्रॉप्स जानते हैं, खासतौर से एग्रोनॉमी वाला सब्जेक्ट, जो सीरियल्स हैं, पल्सेस हैं, इनके बारे में हमको क्रॉप प्रोडक्शन में पढ़ना है, और उनमें कौन कौन से क्रॉप्स के बारे में पढ़ना है वो मैं आपको डिटेल वीडियो में बताऊंगा, ठीक है। और लास्ट है आपका हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर को हम लोग बोलते हैं बागवानी, बागवानी कह सकते हैं, जिसमें कि हम लोग वेजिटेबल्स के बारे में, फ्रूट्स के बारे में और फ्लावर्स के बारे में पढ़ते हैं। उनका कल्टीवेशन कैसे करना है, उनकी क्या वैरायटीज़ हैं, क्या क्या चीज़ें उसमें फॉलो होती हैं, ग्राफ्टिंग वगैरह जैसे देखे होंगे कि पेड़ वगैरह लगाते हैं तो हम लोग दो पेड़ को बांध कर कई बार देखे होंगे ऐसे ग्राफ्टिंग वाले आप पौधे देखे होंगे लगते हैं। आम के पेड़ इस समय देख रहे होंगे कि बहुत छोटे छोटे रहते हैं, लेकिन फल उनमें भी आते हैं, बहुत ज़्यादा आते हैं। तो वो सारी टेक्निक्स हम लोग हॉर्टिकल्चर में यूज करते हैं। तो क्या क्या टेक्निक्स हैं, क्या क्या चीज़ें हैं, इनके बारे में हमको पढ़ना है। तो ये चार यूनिट है जिसके बारे में आपको अच्छे से पढ़ना है, और इसके अंदर क्या क्या पढ़ना है वो मैं आपको गाइड करूंगा अच्छे से। और क्योंकि ये आपका एग्रीकल्चर का जो सिलेबस है ये आपको देखने में लग रहा है कि इतना ही पढ़ना है, लेकिन ये नॉन एंडिंग सिलेबस है, क्योंकि अपने आप में जब आप एमएससी में जाएंगे, पीएचडी करेंगे, तो अपने आप में एक ये सब्जेक्ट बन जाता है। ये तो अभी टॉपिक्स दिए गए हैं आपको, ये अपने आप में एक सब्जेक्ट बन जाता है, ठीक है। तो इसमें क्या पढ़ना है उससे कहीं ज़्यादा जरूरी है क्या क्या चीज़ें नहीं पढ़ना है, तो वो मैं आपको पूरा गाइड करूंगा। तो ये आपका ओवरव्यू हो गया सिलेबस का कि ये ये टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कि जो हमारा बैच है, ठीक है, क्रैश कोर्स है, इसमें आपको क्या-क्या मिलेगा। हालांकि आपने देखा होगा यूट्यूब पे जब हम लोग लॉन्च किए थे, प्रेरित बैच है 50 दिनों का, और इन 50 दिनों में हम लोग का ये टारगेट है कि जितने भी आपका, अ, सिलेबस है उसको अच्छे से कंप्लीट कराना है, ठीक है, ताकि आपको कोई भी चीज़ छूटे ना, और एग्जाम ओरिएंटेड आपको पढ़ाई करनी है, क्योंकि आपको यहाँ पे हार्ड वर्क के साथ साथ स्मार्ट वर्क भी करना है कि एग्जाम में क्या चीज़ पूछा जा रहा है वो चीज़ हम लोग गाइड करेंगे कि आपको एग्जाम में किस किस टॉपिक से और किस तरह से क्वेश्चन पूछे गए हैं और आपको किस पे ज़्यादा फोकस करना है, वो एक एक डिटेल मैं आपको बताऊंगा हमारे कोर्स के अंदर। तो इसमें आपको मिलने क्या वाला है, आपके दो लैंग्वेज मिलेंगे, हिंदी इंग्लिश के, ठीक है, कोर्स में आपको दो लैंग्वेज मिलेगा। फिर आपका, अ, जनरल टेस्ट भी यहाँ पे आपको मिलेगा, और बाकी जो डोमेन के क्लासेस हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और एग्रीकल्चर। तो यहाँ पे एग्रीकल्चर मैं आपको गाइड करूँगा, एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी चीज़ें होंगी वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। क्लास का फीचर्स क्या होगा कि लाइव क्लासेस आपको मिलेंगे, ठीक है, जिसमें कि, आ, पहले लाइव क्लास होगा और वो क्लास आपको रिकॉर्डिंग में मिल जाएगी बाद में, तो उसको आप, आप एग्जाम तक जब चाहे जितनी बार देखना चाहें आराम से देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। स्टडी मटेरियल मिलेगा, जो चीज़ पढ़ाई जाएगी उसको आपको मिलेगा। और ध्यान देना है, सबसे दिक्कत जो आती है ट्वेल्थ वाले स्टूडेंट को, क्योंकि बहुत लोग इसमें, आ, हिंदी मीडियम से भी रहते हैं और इंग्लिश मीडियम से भी रहते हैं, तो उनका रहता है सर कंटेंट इंग्लिश में मिलेगा कि हिंदी में मिलेगा। तो कंटेंट की हम बात करें, जो आपको स्टडी मटेरियल है वो हिंदी और प्लस इंग्लिश दोनों में मिलेगा, और जो पढ़ाई का माध्यम होगा, जो पढ़ाया जाएगा आपको, ठीक है, जिस तरह से मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि एग्रीकल्चर आपका ऐसा सब्जेक्ट है कि इसको जितना आप प्रैक्टिकली और रिलेट करके पढ़ेंगे उतना जल्दी और आसानी से समझ में आएगा। तो जिस तरीके से आपको समझ में आएगा उस तरह से मैं आपको समझाऊंगा। आपको इंग्लिश में समझना होगा इंग्लिश में, हिंदी में समझना होगा हिंदी में, ठीक है, जिस तरह से आपको समझना होगा मैं समझाऊंगा। लेकिन आपको जो कंटेंट मिलेगा हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगा। PYQs with deep analysis, मतलब कि जो दो साल के पेपर हुए हैं उन वो क्वेश्चंस किस तरह से पूछे गए हैं, किस किस टॉपिक से पूछे गए हैं, तो उसमें कौन सा टॉपिक आपको ज़्यादा पढ़ना है, जिस पे ध्यान देना है, उसका डीप एनालिसिस होगा, सब कुछ बताया जाएगा। टेस्ट सीरीज आपकी फ्री रहेगी, चाहे वो आपका टॉपिक वाइज टेस्ट हो, चैप्टर वाइज टेस्ट हो, ठीक है, यूनिट वाइज हो, या फिर आपका फुल लेंथ टेस्ट हो, वो सब आपको फ्री में मिलेगा, ठीक। और नेक्स्ट है आपका special guidance with top mentors, यानी कि यहाँ पे बात हो रही है जो आपको, आपको पढ़ाएगा, यानी कि एग्रीकल्चर मैं पढ़ाऊंगा आपको। तो यहाँ पे आपको क्या है कि twenty four into seven, twenty four into seven मैं आपके लिए अवेलेबल रहूंगा। आपको जब भी जो भी चीज़ें पूछनी होगी आप मुझसे डायरेक्ट मैसेज करके पूछ लेंगे कि सर ये मुझे दिक्कत हो रही है, ये चीज़ें नहीं समझ में आ रही हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको यह कि नहीं आ, कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हम अवेलेबल रहेंगे। जब भी आपको डाउट होगा, कोई भी चीज़ पूछना होगा, आप आराम से मैसेज करके पूछ लीजिएगा। प्राइस आपको बहुत मिनिमल रखा गया है क्योंकि ट्रिपल नाइन आपका प्राइस है, जो कि बहुत ज़्यादा नहीं है क्रैश कोर्स के रूप में। और ये 50 दिन का जो टारगेट है, इसमें मैं आपको एक बड़े भाई होने के नाते ये दावा करता हूँ कि आपका ए टू जेड एग्रीकल्चर का अगर आपको ए भी नहीं आता है तो मैं एग्रीकल्चर में आपको जीरो से हीरो बनाऊंगा, ये मेरा आपका वादा है, ठीक है। तो ये आपके कोर्स से रिलेटेड है। जो भी आपको डिटेल चाहिए, ये इसको आप डायरेक्ट हमारे जो study capital का ऐप है उससे भी जाके परचेज कर सकते हैं, या फिर जो दिए गए व्हाट्सअप नंबर है यहाँ पे आप कॉल या मैसेज करके आप पता कर सकते हैं कैसे आपको इसको परचेज करना है। ओके, तो ये रहा कोर्स के बारे में। अब हम बात करते हैं बुक्स के बारे में, क्योंकि बहुत बच्चे होते हैं कि नहीं मुझे कोर्स नहीं लेना है या जैसे भी है, तो अगर आप बुक्स लेना चाहते हैं, एक बुक तो मैं सबको बोलूँगा, चाहे आप पेड कोर्स लेते हैं या कहीं पे नहीं लेते हैं, ये दो बुक हैं जो आपकी, एक की ये आपका नेमरा सुंडा, इस बुक का अगर जाके आप शॉप पर नाम बोलेंगे नेम राज सुंडा, ये बुक आप ले लीजिए, ठीक है। याद कीजिएगा एडिशन आपको कौन से लेना है, एडिशन आप लेंगे 2024 वाला, ठीक है, 2024 एडिशन लेंगे। ये बुक आपको अभी भी काम आएगी, एमएससी में भी काम आएगी, जितने भी आप एग्रीकल्चर के एग्जाम देंगे वहां पे ये बुक आपको काम आती रहेगी। तो ये बुक आप ले लीजिएगा, ये इंग्लिश वर्जन है और हिंदी वर्जन ये है, ठीक है। तो जिसको इंग्लिश में पढ़ना होगा इंग्लिश ले सकता है, हिंदी में पढ़ना होगा हिंदी ले सकता है। ये बुक आपको बहुत काम आएगी, तो ये बुक आपको लेना है, ठीक है। कहीं भी कोर्स भी लेते हैं तब भी आपको ये बुक लेना है। इसके अलावा अगर आप प्रैक्टिस के लिए कोई बुक लेना चाहते हैं तो एक बुक है अरिहंत की, ये अरिहंत की बुक आती है जिसमें बीएससी एग्रीकल्चर के एंट्रेंस एग्जामिनेशन बेसिस पे यहाँ पे 2500 से ज़्यादा एमसीक्यूज दिए गए हैं, ठीक है, एमसीक्यूज दिए गए हैं, सॉल्व पेपर भी है, तो आराम से आप प्रैक्टिस के लिए इस बुक को ले सकते हैं, ठीक है। अगर लेकिन अगर आप कोर्स लेते हैं हमारा तो वहाँ पे ये बुक लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन आप खुद के सेटिस्फेक्शन के लिए, खुद के प्रैक्टिस के लिए आप चाहें तो ये बुक ले सकते हैं। ओके, तो ये बुक रहा और मैं जो भी चीज़ें थी आपका एक ओवरव्यू देने की कोशिश किया हूँ एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं। बाकी अलग अलग टॉपिक्स पे, जैसे कि आपका यूनिवर्सिटी लिस्ट हुआ, सिलेबस का एक एक डिटेल वीडियो, मतलब कि क्या क्या टॉपिक आपको पढ़ना है उसका मैं आपको एक एक अलग वीडियो बना के आपको सब चीज़ें समझाऊंगा। तो इस वीडियो में इतना ही रहेगा। बाकी इसके अलावा कोई भी आपको डाउट होगी आप नीचे कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और फिर से मैं बता दे रहा हूँ, अगर आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। और कोर्स से रिलेटेड कोई भी जानकारी के लिए दिए गए हमारे व्हाट्सएप नंबर पे आप कॉल करके पूछ सकते हैं। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, बहुत बहुत नमस्कार।